जहें दोस्तों दोस्तों एक जुलाई 2024 से पूरे देश में 15 नए नियम और कुछ जानकारिया भी आपके साथ मैं सेर करूँगा तो चाहे आप कर्मचारी हैं पिंसन भोगी हैं चाहे नहीं भी हैं लेकिन देश के नागरिक हैं तो आपको यह वीडियो जरूर देखनी भारत का दुनिया में पर्चम फैराने के लिए हार्दिक सुबकामनाय देता हूं हाला कि दोस्तों मैच जितना हमेशा पूरी टीम के परफॉर्मेंस के ऊपर निर्वर करता है लेकिन मैं आपसे यदि आप क्रिकेट के फैंस हैं तो आपसे यह जानना चाहूंगा तो चार ऐसे टर्निंग पॉइंट या फिर ऐसे घटना हैं जिससे की फाइनल के मैच का रुख बदली हो गया हो या फिर आपको कुछ अलग से कुछ प्रेणा मिली हो तो दोस्तों उस घटना का या उस मोमेंट का जिक्र आप कमेंट बॉक्स में जाकर के जरूर लिखना दोस्तों अब आते हैं मुख्य मुद्दे पर कि क्या चीजें बदलने जा रही हैं एक जुलाई से सबसे पहले तो दोस्तों सिम आप सभी इस्तेमाल करते हैं तो सिम को लेकर के दोस्तों बड़ी ख़बर है इसके उपर जो है दोस्तों नए टेली कॉम्निकेशन कानून लागू हो च सकता है और फर्जी तरीके से अगर आप कोई सिम ले रहे हैं तो पचास लाग का जुर्माना या तीन साल की कैद भी हो सकती है दोस्तों और इसके अलावा भी आप जो है कुछ इन्यमों को पढ़ सकते हैं अब दोस्तों आप सोच रहे होंगा कि हमें तो याद ही नहीं है कि हमने अपनी आईडी से कितने सिम लिये हैं तो मैं आपको यहाँ बता दूँ दोस्तों जो टेली कॉमनिकेशन की यहाँ साइट है वेब साइट आप इसको नोट भी कर सकते हैं और यदि आप इसको एकसेस करेंगे तो इसमें पूरे ओफशन आ जाते हैं दोस्तों और किस प है दोस्तों जब सिम की बात चल रही है तो इसके विचार्ज भी दोस्तों तीन और चार जुलाई से बढ़ने जा रहे हैं 20-30 सक तक जो है चाहीं जियो और वोड़ाफोन आइडिया के जिया दोस्तों जियो और एटेल के रिचार्ज प्लान जो है नई कीमत है तीन तो दोस्तों ये है और नया प्राइज है दोस्तों ये वाला तो अगर जो है आप तीन जुराई से पहले रिचार्ज कर लेते हैं तो आप यहां पर देख भी रहे होंगे कि कितना फाइदा आपको रहेगा कितने की बचत हो सकती है तो दोस्तों अगर आपने रिचार्ज नही दोस्तों सुकन्या समरिद्धी योजना आपको पता ही है कि बेटियों जो 10 साल से नीचे की बेटिया हैं तो उनका सुकन्या समरिद्धी योजना के तहट आप खाता कोल सकते हैं और उसमें जो है जुलाई अगस सितम्र किमाही के लिए जो rate of interest तै किया गया है सरकार की तरफ स वहाँ जो है आठ दसमलब दो परतिसात ही मिलती रहेगी उस पर व्याज ठीक है इसके अलावा दोस्तों कई इसकी में गौर्मेंट की आप देख रहे हैं इनमें कितना कितना ब्याज दे रहे हैं गौर्मेंट उस चीज को भी आप जो है नोट कर सकते हैं आगर बढ़ेंगे दोस्तों की सरकार करमचारियों का बढ़ेगा वितन यहां दोस्तों आपको पता ही है कि एक जुलाई से जो है एक जुलाई से तो एक जो करमचारी होते हैं सरकारी करमचारी उनको जो है उनकी सेलरी में बेसिक सेलरी में एक इंक्रिमेंट उनको मिलता है साल भर में जो है दोस्तों एक इंक्रिमेंट मिलता है तो एक जुलाई को एक तो उनकी बेसिक सेलरी बढ़ जाएगी दूसरा एक ज माल भर में दो बार बढ़ता है महंगाई दर महंगाई राहत जिसको कहते हैं तो एक तो जनवरी में बढ़ता है एक जनवरी को और एक जुलाई को ठीक न तो अगर जो है दोस्तों अपरेल के AICPL के आंकड़े देखे जाएं तो इसमें जो है तीन परतिसत बृद्धी जो होन संभावता तीन परतिसत की बृद्धी हो सकती है और यहाँ पचास परतिसत से बढ़कर के तिरेपन परतिसत हो जाएगी हाला कि दोस्तों जब जून लास्ट तक के आंकड़े आ जाएंगे उसी के बाद जो है यहाँ तनफरम हो पाएगा लेकिन आप यहाँ समझ के चलिए कि तीन परतिसत की बृद्धी इसमें संभा होता होना है अगला दोस्तों अब आपको पता ही है बजट का सेसन है जुलाई में तो इस समय जो है खबरे निकल करके आ रही है कि इंकम टेक्स के ऊपर बड़ी छूट मिल सकती है दस अभी दस लाग रुपे तक की आएपर टेक छूट की उमीद है और एटी सी में भी जो आपको पता है एटी सी में आप डेड़ लाग तक का इंवेस्टमेंट दिखा सकते हैं तो इसमें भी जो है कुछ बड़ोतरी कर सकती है कि दो लाग धाई लाग तक जो है एटी सी में आप इंवेस्ट कर सकते हैं और अगली चीज यह दोस्तों जो सेल रिड और पेशनस हैं आपको पते हैं उनको स्टेंडर्ड डिडक्शन मिलता है पचास हजार तक का तो उसको भी बढ़ा करके एक लाग तक किया जा सकता है अच्छा दोस्तों खबर है कि इस बजट सेशन में आठवे पे कमिशन के गठन की गोशना हो सकत थी तो करमचारी संगटनों की मांगों को देखते हुए उनसे संबंदित अन्या गोशनाए भी इसमें आपको देखने को मिल सकती हैं इसी परकार से जो है NPS दोस्तों अभी खबर कुछ दिन पहले आई थी कि सरकार जो है इस पर विचार कर रही है कि जो NPS के स्कीम के तहत क उनको जो पिंशन मिले वहां 50% प्रोटेक्ट की जाए ओल्ड पिंशन की तरह तो दोस्तों इस पर आगे क्या जानकारी निकल करके आती है वो आगे पता लगेगा अगला है दोस्तों OROP का तीसरा थर्ड रिवीजन जैसे कि आपको पता है कि जो डिफेंस पिंशनर्स हैं उनको जो है OROP का लाग दिया जाता है और जो तीसरा इनका रिवीजन होना है दोस्तों 1 जुलाई 2024 से यहां लागू हो जाता है और आप सोच रहेंगे दोस्तों कि यहां तुरंत जो है इस पर कारवाई हो जाएगी तो ऐसा नहीं है कि PCDA इसको डारेक्ट जो कर देगा तो रिवाईज करेगा अगला एक्वल MSP के ऊपर भी दोस्तों खबर है यहां भी जो है डिफेंस पेंसनस के लिए है या फिर सेवारत सेन्य करिमों के लिए है कि एक्वल MSP का मामला जो की दिल्ली हाई कोट में चल रहा है तो उसमें जो है अब 10 जुलाई 2024 को सुनवाई होगी और इसका समय है साड़े तीन बजे और हो सकता है दोस्तों की नई बेंच यहां पर जो है सुनवाई करें अगला है दोस्तों नौकरी के ऊपर जी हां दोस्तों रोजगार के ऊपर भारतिया डाक विभागने दोस्तों 35,000 वेकेंसिज निकाली है दोस्तों बिल्कुल इस ची आपन दोस्तों कि कौन-कौन सी कब-कब वेकेंसिज हैं आप इसका स्क्रीन सोड भी ले सकते हैं और इसके रिगार्डिंग आपको और भी जानकारी चाहिए तो मैं उसका लिंक जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्टन में दे दूँगा आप पूरी की पूरी उसमें जानकार आपको पता ही है कि जो NPS के बगता होते हैं उनकी सेलरी से जो है NPS contribution चला जाता है लेकिन दो-तिन दिन में वह जाकर के NPS में उसका investment होता है लेकिन आब जो है यहां क्या है शुविदा जैसे ही उनका NPS के लिए उनकी सेलरी से कटेगा तो वो बगने सेटलमेंट हो जाएगा एक ही दिन में सेटलमेंट हो जाएगा तो पी एफ आर डी ए पी एफ पार डिया ने जो नेशनल पिंसन स्कीम के गरहाकों के लिए निप्टान परकिरिया में एक महत्पूर्ण बदलाओं की हगोशना की है दोस्तों और आपको पतावने चाहिए इससे क्या होगा दोस्तों कि जो करंट एनेवी है नेट असेट वैल्यू उस फंड की वो तुरंत मिल जाएगी और इससे जो है जो कर्मचारी एनपियस के उभोगता है उनको इसका फाइदा होगा अगला जो पी अप खाता धारा कहें दोस्तों उनके लिए है अब उनके लिए थोड़ा जो है अच्छी ख इस सुविदा को उनके लिए बंद कर दिया गया है यानि कि तीन महिने की सेलरी का 75% जो है नहीं निकाल पाएंगे अगला जो है पॉलिशी धारकों के लिए है दोस्तों अच्छी ख़बर है कि पहले क्या होता था इस पर जो है सरेंडर वैल्यू बहुत कम मिलती थी आपने एक साल में बंद कर दिया अपना भी मा दो साल में बंद कर दिया तीन साल में बंद कर दिया आपसे नहीं चलागा तो आपने बंद कर दिया आपकी इच्छा नहीं थी तो ऐसे में क्या होता था जो आपको जो जमारासी होती थी तो उसकी सरेंडर वैल्यू बहुत ही कम मिलत लेकिन अब इरडा ने क्या है दोस्तों एक नया नियम बना दिया था आप देख रहे हैं कि पहले की पॉलिशी क्या थी कि जब आप उसको सरेंडर करते थे दो साल में 30% अगर तीन में करते थे तो 35% उसकी वैल्यू मिलती थी तो इसी परकार से 4-7 साल के बीच में 50% जो है इ नियम देते हैं चार साल के लिए देते हैं तो 2,00,00 यदि आप जमा होते हैं तो पहले 1,20,000 मिलता था इसका लेकिन अब कितना मिलेगा 1,55,000 जी आ दोस्तों आप इस चीज को देख रहे हैं तो पहले के जो नियम थे उससे काफी घाटा हो रहा था लेकिन अब इस नियम से तो आप यहां पे खुद ही देख रहे हैं कि 35,000 का फाइदा फाइदा ही लगा लीजिए हलां कि अपना ही पैसा है लेकिन उसकी surrender value कम हो रही थी तो RIDA ने जो आप यहां नियम जारी कर दिया है तो ज़्यादा नुकसान नहीं होगा अगला दोस्तों Chief of the Armistar भारत्य सेना के थल सेना ध्यक्स का पदभार बदली हो चुका है दोस्तों यहां 30 जून था दोस्तों तो जन्रल उपेंद्र दिवेदी PBSM-ABSM ने जन्रल मनोश पांडे PBSM-ABSM-VSM-ADC से तीसमें थल सेना प्रमुक के रूप में पदभार गरहन कर लिया है दोस्तों तो यह जन्रल मनोश पांडे साहब है इन्हों ने पदभार अब जन्रल उपेंद्र दिवेदी साहब को दे दिया है तो दोस्तों यहां थी इस वीडियो में महत्मून जानकारियां और खबरें वीडियो में नई जानकारिक साथ जैहिन वन्ने मात्रम।